मनीष शर्मा। तो लगातार बात की जा रही है किस तरीके से पेपर जो है आउट हुआ है और इससे जुड़ी बड़ी जानकारी सामने आ रही है कि उदयपुर में लोकल पुलिस के इनपुट पर परीक्षा देने वाले करीब 40 अभ्यर्थियों को, जी हां 40 अभ्यर्थियों को और एक गैंग संचालक को पकड़ा गया है। बस में बैठाकर लेकर जाता था, पेपर सॉल्व कराता था, बस में बैठाकर लेकर जाता था, पेपर सॉल्व कराता था। और संभावना अब यही है कि इसी गैंग ने इससे पहले हुई सेकेंड ग्रेड परीक्षा में भी इसी तरह पेपर सॉल्व करवाया होगा, परीक्षा सॉल्व करवाई होगी। तो ये बड़ी जानकारी इस वक्त सामने आ रही है। 40 अभ्यर्थियों को और एक गैंग संचालक को पकड़ा गया है। ये संचालक बस में बैठाकर लेकर जाता था, पेपर सॉल्व कराता था और अब जानकारी ये मिल रही है, संभावना ये कि इसी गैंग ने इससे पहले हुई सेकंड ग्रेड परीक्षा में भी इसी तरह परीक्षा दिलवाई हो। ये बड़ी जानकारी इस वक्त आपसे साझा कर रहे हैं, ये बड़ा खुलासा। और आपको बता दें कि सेकंड ग्रेड के जनरल नॉलेज के पेपर रद्द होने का मामला और अपडेट ये कि भरतपुर में देरी से पहुंची पेपर रद्द होने की सूचना, इसके चलते परीक्षा केंद्रों पर खुल गए पेपर सेट। एडीएम प्रशासन कमल राम मीणा का बयान सामने आया कि सभी केंद्रों से पेपर वापस मंगाकर जमा करा रहे हैं। उदयपुर में पेपर आउट हुआ था और उसके बाद परीक्षा रद्द हुई, तो ये बयान दिया गया है। आपको बता दें कि परीक्षा केंद्रों पर खुल गए पेपर सेट और अब एडीएम प्रशासन ने बयान दिया है। नाम है कमल राम मीणा। कहा गया है कि सभी केंद्रों से पेपर वापस मंगाकर अब जमा करा रहे हैं। उदयपुर में पेपर आउट हुआ था, उसके बाद परीक्षा रद्द हुई। तो संचालक को पकड़ा गया है, 40 लोगों को डिटेन किया गया है, इन्हें अब उदयपुर लाया जाएगा, पूछताछ की जाएगी। लेकिन संभावना ये जताई जा रही है कि ये संचालक जिसे पकड़ा गया है ये इससे पहले भी हुई सेकंड ग्रेड परीक्षा में इसी तरह से इसने परीक्षा दिलवाई हो, ऐसी संभावना अब जताई जा रही है। हालांकि एसओजी और पुलिस इस मामले में संयुक्त रूप से कार्रवाई कर रही है। सहयोगी आशुतोष ज्यादा जानकारी के साथ फोन लाइन पे मौजूद है। आशुतोष, बड़ा अपडेट मिल रहा है यहाँ पर कि संचालक को पकड़ा गया है और ये संचालक पहले भी परीक्षा इसने सॉल्व कराई होगी, ऐसी कोई जानकारी है क्या?
हाँ मनी, देखिए बिल्कुल इस बात को बिल्कुल नकारा नहीं जा सकता कि जो गैंग बहुत संगठित तरीके से ऑर्गेनाइज्ड वे में अगर काम कर रहा था और वो एक बस के अंदर तमाम जो अलग अलग सेंटर्स होते हैं वहां इन अभ्यर्थियों को छोड़ने के लिए जाता था। और ये वो तमाम अभ्यर्थी हैं, अभी शुरुआती जानकारी से सामने निकल के आई है, 40 अभ्यर्थी हैं और एक इस संगठित गिरोह से जुड़े एक बदमाश को पकड़ा है, पूरे गिरोह संचालक को पकड़ा है, जिसमें जिम्मेदारी ये थी कि पहले ये पेपर सॉल्व कराते थे किसी एक जगह पे और उसके बाद में इन तमाम अभ्यर्थियों को उनकी जगह पर उनके तमाम अलग अलग सेंटर्स होते थे वहां पर छोड़ते थे।
हाँ।
अब ये एक बात बिल्कुल तय मान के चलिए कि ये संभव है कि ये जो गैंग है ये इससे पहले जो परीक्षा हुई यानी कि लगभग लगभग गुरुवार से जब ये परीक्षाओं का दौर शुरू हुआ था सेकंड ग्रेड की, तब से ही ये गैंग संभवतः संचालित होगा।
हाँ।
लेकिन इस बात की पहले पुष्टि की जाएगी क्योंकि ये बहुत जल्दबाजी हो जाएगा। लेकिन पुलिस अपने स्तर पे हर संभव प्रयास कर रही है। लेकिन देखिए, ये सिर्फ एक बस पकड़ी गई है, संभव है कि इसी गैंग के कुछ और भी साथी हों जो दूसरे जो क्षेत्र हैं वहां पे ऐसे तमाम अभ्यर्थियों को छोड़ने के लिए जाते हो पेपर सॉल्व कराने के बाद में। ये बहुत बड़ी अपने आप में जो उदयपुर रेंज पुलिस है उसकी अपने आप में बेहद बड़ी कार्रवाई के तौर पर इसको देखा जा सकता है। देखिए, राजस्थान में ये बात बिल्कुल ठीक है कि आजकल rajasthan paper leak के लिए बहुत ज्यादा चर्चित है, लेकिन एक बात ये भी तय है कि ऐसे तमाम अभ्यर्थी जो ऐसी परीक्षाओं में बैठ सकते थे और उसको पास कर सकते थे और सर्विसेज के अंदर आ सकते थे, उससे पहले इस गैंग को बस्ट किया गया है, ऐसे तमाम अभ्यर्थियों को रोका गया है। ये भी एक तरीके की पुलिस के लिए उपलब्धि के तौर पर देखा जा सकता है, क्योंकि देखिए परीक्षा देने से पहले जब इनपुट आया है तब उनको रोका गया है। तो फिलहाल शुरुआती जानकारी यही मिल रही है कि 40 अभ्यर्थियों को इसके अंदर डिटेन किया गया है, एक गिरोह से जुड़े व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। और शुरुआती जानकारी ये कि ये पहले पेपर एक जगह सॉल्व कराते थे और उसके बाद में जो भी इनके अलग अलग सेंटर्स होते थे वहां इन अभ्यर्थियों को छोड़ा जाता था। अब गैंग्स के और कौन लोग हैं, कहाँ कहाँ ऑपरेट हो रही थी, कहाँ कहाँ के ये तमाम अभ्यर्थी हैं, इनको लेके पुलिस की पूरी लंबी चौड़ी जब पूछताछ की जाएगी उसके बाद तमाम जानकारी सामने निकल के आ पाएगी।
आशुतोष बने रहेगा। देवेंद्र भी इस वक्त फोन लाइन पर मौजूद हैं। देवेंद्र, भरतपुर से जानकारी ये मिल रही है, ये कहा जा रहा है एडीएम की ओर से कि भाई देरी से हमें सूचना मिली, परीक्षा केंद्रों पर पेपर खुल गए, और अब एडीएम प्रशासन कमलराम मीणा का बयान सामने आया कि भाई सभी केंद्रों से पेपर वापस।